नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishantज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो पर। मित्रों, आज के वीडियो का टॉपिक है उत्तर प्रदेश में लेखपाल बनने की अगर आप तैयारी कर रहे हैं या SSCGD की तैयारी कर रहे हैं तो हमने दोनों UP PET और SSCGD के सिलेबस को ध्यान में रखते हुए 25 प्रश्नों को डिज़ाइन किया है और ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे। बहुत कठिन भी क्वेश्चन इन्हें नहीं कहा जाएगा और बहुत सरल भी नहीं कहा जाएगा, मीडियम लेवल के क्वेश्चन हैं। अगर आप इन प्रश्नों का जवाब दे पाते हैं तो समझिए आप पढ़ाई करते हैं, वरना केवल टाइम पास कर रहे हैं। मेरी बातें आपको गलत लगेंगी लेकिन यही सच्चाई है। अगर आप इन प्रश्नों का जवाब देते हैं तो समझ लीजिएगा आप एक बेहतर स्थिति में हैं और आप एक बेहतर तैयारी कर रहे हैं। आने वाले समय में सफलता आपके कदम जरूर चूमेगी। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आपके क्वेश्चन को, सीरीज को। उससे पहले अगर आप चैनल पे नए आते हैं सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ सकते हैं और वीडियो पसंद आता है तो लाइक करके हमारा मोटिवेशन जरूर करिएगा। ठीक है, चलिए सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से किस युद्ध में बाबर ने जिहाद का नारा दिया था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन माना जाएगा। UP PET में भी मुगल साम्राज्य आएगा, SSCGD में भी मुगल साम्राज्य आएगा। तो क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा कि निम्नलिखित में से किस युद्ध में बाबर ने जिहाद का नारा दिया था? घाघरा के युद्ध में, चंदेरी के युद्ध में, खानवा के युद्ध में, पानीपत के प्रथम युद्ध में। सबसे पहले मैं बता देता हूँ इन युद्धों की तारीख क्या है। 1526 में पानीपत का प्रथम युद्ध, पानी पी खाना खा, खाना खा मतलब 1527 में, चल घर 1528 में, घर 1529 में। ठीक है, तो इसे एक ट्रिक की सहायता से याद करते हैं कि बाबर का पानीपत का प्रथम युद्ध, पानी पी खाना खा चल घर, तो 1526 में पानीपत का युद्ध, सत्ताईस में खानवा का युद्ध, 28 में चंदेरी का युद्ध और घाघरा का युद्ध 1529 में। तो आपसे पूछा गया है जिहाद का मतलब क्या होता है? धर्म युद्ध। वास्तव में जब खानवा का युद्ध हो रहा था, इसका जो राइट आंसर हो खानवा का युद्ध है। जब खानवा का युद्ध बाबर और राणा सांगा के बीच लड़ा जा रहा था तो राणा सांगा के जो राजपूत सैनिक थे वो बहुत ही बलशाली थे। उन्हें देख करके बाबर एकदम परेशान हो गया था। उसे जीतने की कोई इच्छा, मतलब कि जीतने का कोई प्रश्न ही नहीं था, वो जीत सकता था। तो वहाँ पर अपने सैनिकों को मोटिवेट करने के लिए उसने धर्म युद्ध का नारा दिया था। उसने कहा था यह देश देश की लड़ाई नहीं है, यह हमारे इस्लाम धर्म और हिंदुत्व की लड़ाई है। तद जिहाद का नारा वो उसने जो है खानवा के युद्ध में दिया था, जो राणा सांगा के खिलाफ लड़ा गया था। ठीक है, 1527 में। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। टोडरमल का संबंध उत्तर प्रदेश के किस जिले से है? आसानी से जवाब दीजिएगा। टोडरमल का संबंध उत्तर प्रदेश के किस जिले से है? अयोध्या से, कौशाम्बी से, प्रयागराज के, सीतापुर से।
बहुत ही अच्छा क्वेश्चन माना जाएगा। टोडरमल जो है अकबर का अकबर का विशेषज्ञ था, जो भू राजस्व देखता था, भूमि प्रणाली देखता था, कैसे क्या होगा, ठीक है। तो भू राजस्व प्रणाली देखता था टोडरमल, अकबर के दरबार में रहता था और इसका जन्म जो है सीतापुर में हुआ था। समझ में आया ना? उत्तर प्रदेश के सीतापुर जन्म जनपद में टोडरमल का जन्म हुआ था। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चौथा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, ऋग्वेद का उपवेद कौन सा है? आप सभी लोग जानते हैं कि चार वेद हैं, कौन कौन से हैं? ऋग्वेद है, यजुर ऋग्वेद है, यजुर्वेद है, सामवेद है और अथर्ववेद है। तो उसके उपवेद भी हैं। तो ऋग्वेद का जो उपवेद है उसका नाम है आयुर्वेद, ठीक है। ऋग्वेद के उपवेद का नाम है आयुर्वेद। अगर बात की जाए गंधर्व वेद की, तो गंधर्व वेद जो है सामवेद का है, सामवेद का उपवेद है। धनुर्वेद की बात की जाए तो यह जो है अथर्व, धनुर्वेद जो है यजुर्वेद का उपवेद है, ठीक है। और शिल्पवेद की बात की जाए तो अथर्ववेद का उपवेद है। जो ऋग्वेद है इसका उपवेद कौन सा है? आयुर्वेद, ठीक है। राइट आंसर कौन सा होगा? चौथा। और गंधर्ववेद किसका है? सामवेद का। धनुर्वेद किसका है? यजुर्वेद का। शिल्पवेद किसका है? अथर्ववेद का, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। Important question UP PET and SSCGD. Rigveda के किस मंडल में गायत्री मंत्र की चर्चा की गई है? देखिएगा, अच्छे क्वेश्चन है, जर-, जवाब जरूर दीजिएगा। ऋग्वेद के किस मंडल में गायत्री मंत्र की चर्चा की गई है? सबसे पहले आपसे मैं क्वेश्चन पूछता हूँ, गायत्री मंत्र की रचना किसने किया था? तो गायत्री मंत्र की जो रचना है उसे किया था विश्वामित्र जी ने। और ऋग्वेद में इसका वर्णन है, और ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? तो दस मंडल हैं। और इसकी जो चर्चा है वो ऋग्वेद के तीसरे मंडल में है। किस मंडल में है? तीसरे मंडल में। ऋग्वेद के तीसरे मंडल में जो है गायत्री मंत्र की चर्चा की गई है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और परीक्षा में पूछा भी जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध के गृह त्याग की घटना को किस प्रतीक चिन्ह के द्वारा दर्शाया जाता है? गौतम बुद्ध के बारे में आप जानते हैं, बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध जी, इनका जन्म जो है पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व हुआ था कपिलवस्तु में, ठीक है। और इनकी जो मृत्यु हुई थी चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व वैशाली में हुआ था, ठीक, कुशीनगर में हुआ था, सॉरी कुशीनगर में हुआ था, ठीक है। तो गौतम बुद्ध के जो गृह त्याग की घटना थी उसे किससे प्र-, प्र-, मतलब कि किस प्रतीक चिन्ह से दर्शाया जाता है? तो दर्शाया जाता है घोड़ा से, क्योंकि वो घोड़े की सहायता से ही बाहर निकले थे, ठीक है। गृह त्याग की घटना को घोड़ा से, कमल, कमल को जो है जन्म, उनका जो जन्म हुआ था उसे जो है कमल से दर्शाया जाता है। जो पीपल है उन्हें जब ज्ञान की प्राप्ति हुई थी तो उसे जो है बौद्ध धर्म में पीपल के नाम से जाना जाता है, पीपल प्रतीक चिन्ह के रूप में देखा जाता है। जो पद चिन्ह है जब उनकी मृत्यु हो गई थी तो उसे जो है पद, पद चिन्ह के त-, मतलब कि उनका जो पद चिन्ह है उससे माना जाता है कि यह इनकी मृत्यु हो गई है। पीपल से उनके ज्ञान की प्राप्ति को दर्शाया जाता है, कमल से उनके जन्म को दर्शाया जाता है, घोड़े से उनके गृह त्याग की घटना को दर्शाया जाता है, ठीक है। चलिए, और गृह त्याग की घटना को गौतम, अ, बौद्ध धर्म में महाभिनिष्क्रमण कहते हैं। क्या कहते हैं? महाभिनिष्क्रमण। अगला क्वेश्चन है, दिलवाड़ा मंदिर कहाँ पर स्थित है? फेमस क्वेश्चन है, दिलवाड़ा मंदिर कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन नंबर ए है तमिलनाडु में, बी है कर्नाटक में, सी है उड़ीसा में, डी है राजस्थान में। इसका जो राइट आंसर वो है राजस्थान में। जो दिलवाड़ा मंदिर है उसकी जो स्थान है वह जो है राजस्थान में है और यह माउंट आबू पर्वत पर है। कहाँ पर है? माउंट आबू पर्वत पर दिलवाड़ा मंदिर है और यह जो है अमूमन अधिकांशतः यह जो है जैन धर्म से संबंधित है दिलवाड़ा मंदिर और माउंट आबू पर्वत पर है। अगर बात की जाए इसे बनवाया किसने था तो सोलंकी वंश के शासकों द्वारा बनवाया गया था। ठीक है, सोलंकी वंश के शासकों द्वारा बनवाया गया था। आगे फेमस क्वेश्चन है, इस समय प्रधानी का चुनाव है और काफ़ी लोग इसके बारे में जानते नहीं होंगे। ग्राम प्रधान के चुनाव पद का चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी होनी चाहिए? 18 वर्ष, 25 वर्ष, 22 वर्ष, 21 वर्ष। बताइएगा। इसका जो राइट आंसर फ्रेंड्स वो है मात्र 21 वर्ष। अगर आपकी आयु 21 साल हो गई है तो आप ग्राम प्रधान पद का चुनाव लड़ सकते हैं। ठीक है, इस क्वेश्चन को डालने का मेरा मकसद था कि आपको जो है बता दिया जाए कि ग्राम प्रधानी का जो चुनाव होता है, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए ग्राम प्रधान का जो चुनाव होता है करवाता कौन है, तो ध्यान रखिएगा राज्य निर्वाचन आयोग करवाता है। इससे केंद्र के निर्वाचन आयोग से कोई मतलब नहीं होता है, राज्य का निर्वाचन आयोग करवाता है। और ग्राम पंचायतों के गठन की बात किस अनुच्छेद में की गई है, तो संविधान के अनुच्छेद 40 में ग्राम पंचायतों के गठन की बात की गई है। बहुत ही बार पूछा गया है, अनुच्छेद 40 में ग्राम पंचायतों के गठन की बात की गई है। यह राज्य के नीति निर्देशक तत्व में आता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस भाग में सर्वोच्च न्यायालय की बात की गई है? सर्वोच्च न्यायालय की बात किस भाग में की गई है? भाग दो में। देखिए भाग दो में जो है नागरिकता का वर्णन किया गया है। ठीक है, भाग दो में नागरिकता का वर्णन किया गया है, ध्यान रखिएगा। अगर बात की जाए भाग तीन की, तो इसमें जो है मौलिक अधिकार की बात की गई है। किसकी बात की गई है? मौलिक अधिकार की बात की गई है। ठीक है, अगर बात की जाए भाग पाँच में, तो भाग पाँच में जो है सर्वोच्च न्यायालय की बात की गई है, अर्थात सुप्रीम कोर्ट की बात की गई है। अगर भाग छः की बात की जाए तो इसी में जो है हाई कोर्ट की बात की गई है। अब यहाँ पर भाग चार बच रहा है, तो भाग चार में जो है, भाग चार में बात की गई है मौलिक, मौलिक सॉरी भाग तीन में मौलिक अधिकार की बात की गई है, तो भाग चार में जो है मौलिक राज्य के नीति निर्देशक तत्व की बात की गई है। और भाग चार के क में एक बाद में जोड़ा गया था, भाग चार का क, उसमें जो है मूल कर्तव्य की बात की गई है। और भाग चार का क जो है बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत जोड़ा गया था। तो इसका जो राइट आंसर है कि संविधान के किस भाग में सर्वोच्च न्यायालय की बात की गई है, तो इसका जो राइट आंसर है भाग पाँच है। ठीक है, और अगर आपसे पूछा जाए उच्च न्यायालय की बात कहाँ पे की गई, तो भाग छः में। आपसे पूछा जाए सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना या गठन की बात संविधान के किस अनुच्छेद में होती है, तो 124 में होती है। ठीक है, 124 में।
संविधान के अनुच्छेद 124 में जो है, सर्वोच्च न्यायालय की बात की गई है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? आप सभी लोग जानते हैं अठारह सौ सत्तावन में भारत में प्रथम स्वतंत्रता प्रथम स्वतंत्रता संग्राम लड़ा गया था। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था, इसके बारे में आपसे क्वेश्चन किया गया है। इसका जो राइट आंसर वो है पामस्टन। कौन है? पामस्टन, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री, ऑप्शन नंबर चौथा सही है, पामस्टन थे। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है कि दास प्रथा की समाप्ति किसने किया था? दास प्रथा की समाप्ति किसने किया था? ऑप्शन नंबर ए है लॉर्ड मेयो ने, बी है लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, सी है लॉर्ड एलनबरो ने, डी है लॉर्ड मैकाले ने। इसका जवाब अगर आपको आता है तो कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। अगर आपको इसका जवाब आता है तो कमेंट बॉक्स में इसका जवाब दीजिएगा, ठीक है। चलिएगा, मैं आपको एक चीज़ हिंट दे देता हूँ कि 1833 का चार्टर एक्ट आया था और उसी के तहत जो है इस दास प्रथा को समाप्त करने की बात की गई थी। तो इस दास प्रथा को किसने समाप्त किया था, इसे आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगला है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम कब आया था? ऑप्शन नंबर ए है अठारह सौ इकसठ में, बी है 1933 में, सी है 1919 में, डी है 1909 में, ठीक है। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम कब आया था? ऑप्शन नंबर इसका जो राइट आंसर वो है 1919 में, ठीक है। काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन होता है 1909 में, तो ध्यान रखिएगा 1909 में जो है मार्ले मिंटो सुधार आया था और 1919 में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम आया था। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा 1919, ठीक है। 1919 is the right answer, option number चौथा सही होगा, ऑप्शन नंबर तीसरा सही होगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। चीन में कैसी अर्थव्यवस्था है? आप सभी लोग जानते हैं कि अर्थव्यवस्था की तीन इकाइयाँ होती हैं विकास के आधार पर। एक होता है पूंजीवादी, एक होता है समाजवादी, एक होता है मिश्रित अर्थव्यवस्था। तो भारत देश की कैसी अर्थव्यवस्था है? सभी लोग जानते हैं मिश्रित अर्थव्यवस्था है। और पूंजीवादी अर्थव्यवस्था किसकी है? तो अमेरिका की पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है। समाजवादी अर्थव्यवस्था जो है रूस की है। और साम्यवादी अर्थव्यवस्था किसकी है? तो चीन की है। अब साम्यवादी अर्थव्यवस्था जो है समाजवादी अर्थव्यवस्था की ही रूप है, लेकिन इसमें एक मेजर जो डिफरेंट है, उसका मेजर डिफरेंट मतलब कि थोड़ा सा अंतर है समाजवादी से और साम्यवादी में। साम्यवादी में क्या होता है? साम्यवादी में जो है, साम्यवादी में श्रम जो जैसे आप आपके घर के सामने एक रोड बन रहा है, सड़क बन रहा है और आपके घर के ही सामने बन रहा है, जो साम्यवादी अर्थव्यवस्था होगी आपसे काम करा लिया जाएगा क्योंकि आपके घर के सामने रोड बन रहा है और उसका पैसा भी आपको नहीं दिया जाएगा। तो श्रमिकों को अपने श्रम पर कोई अधिकार नहीं होता है। और समाजवादी में हर जगह जो है श्रमिकों को अपने श्रम पर अधिकार होता है। अगर कोई श्रमिक मेहनत करता है तो उसको उसका उसे वेतन दिया जाता है और साम्यवादी में ऐसा नहीं होता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था में सबसे ज़्यादा जीडीपी में योगदान कौन सा क्षेत्र देता है? ऑप्शन नंबर ए है विनिर्माण क्षेत्र, बी है द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र एंड प्राथमिक क्षेत्र। इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है तृतीय क्षेत्र, ठीक है। तृतीय क्षेत्र जो है जीडीपी में सबसे अधिक योगदान देता है। अब अर्थव्यवस्था, अर्थशास्त्र अगर आप थोड़ा बहुत भी पढ़े होंगे तो प्राथमिक क्षेत्र किसे कहा जाता है? जो प्राकृतिक चीज़ें होती हैं, कृषि, पशुपालन, ये सभी चीज़ें जो है किसमें आती हैं? प्राथमिक क्षेत्र में आती हैं, ठीक है। ये सभी चीज़ें जो है प्राथमिक क्षेत्र में आती हैं। और द्वितीय क्षेत्र की बात की जाए तो द्वितीय क्षेत्र में जैसे कोई आपने कोई चीज़ उत्पन्न किया कृषि से, जैसे गेहूं उत्पन्न किया तो गेहूं को जो है ले जा कर के आप चक्की में पिसवाते हैं तो जो चक्की है वो द्वितीय क्षेत्र में आएगी, ठीक है। जब आप उस गेहूं को पिसाने के बाद आटा बना लेते हैं और उस आटे को मार्केट में ले जाकर बेचते हैं तो तृतीय क्षेत्र में आ जाता है। तो सबसे ज़्यादा जो इनकम होता है भारत देश में वो तृतीय क्षेत्र से होता है। तृतीय क्षेत्र को सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है, ठीक है, सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है तृतीय क्षेत्र को। ऑप्शन नंबर तीसरा सही होगा। चलिएगा अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? इस दो चार क्वेश्चन मैंने अर्थशास्त्र से डाला है, देखते हैं अर्थशास्त्र आपको आता है कि नहीं आता है। तो योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो योजना आयोग की स्थापना 26 जनवरी 1950 को, 15 अगस्त 1947 को, 15 मार्च 1951 को, 15 मार्च 1950 को। आसान क्वेश्चन है, अगर आप लोगों को आता है तो आप लोग जवाब जरूर दीजिएगा, ठीक है। इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है 15 मार्च 1950 को, ठीक है। 15 मार्च 1950 को जो है योजना आयोग की स्थापना हुई थी और इसी योजना आयोग का नाम जो है 1 जनवरी 2015 को बदल करके नीति आयोग रख दिया गया है, ठीक है। योजना आयोग का काम क्या होता है कि साल भर में योजना बनाएगी कि इस साल जो है सरकार के द्वारा कौन सा काम किया जाएगा, ये योजना आयोग का काम होता था। लेकिन वर्तमान में इसी योजना आयोग को सेम यही पूरी तरीके से यही योजना आयोग को केवल नीति आयोग के नाम से जाना जाता है। और नीति आयोग का जो गठन हुआ था 1 जनवरी 2015 को हुआ था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में। नीति आयोग का फुल फॉर्म क्या होता है? नेशनल इंस्टीट्यूट फॉर ट्रांसफॉर्मिंग, ठीक है। नीति आयोग की नीति की फुल फॉर्म आप लोग बताइएगा, एन I T I. नीति का फुल फॉर्म अगर आपको आता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा जी, ठीक है। और अगर क्वेश्चन कभी कभार पूछा जाता है कि योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है तो प्रधानमंत्री होते हैं। वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है तो प्रधानमंत्री जी ही हैं। अगर नीति आयोग के उपाध्यक्ष की बात की जाए तो वो जो है कौन है? राजीव कुमार है, ठीक है। आगे भी क्वेश्चन अर्थशास्त्र से ही, गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? फेमस क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा गया है कि गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था। ऑप्शन नंबर ए है तीसरी पंचवर्षीय योजना में, बी है सातवीं पंचवर्षीय योजना, पहली पंचवर्षीय योजना, पांचवीं पंचवर्षीय योजना। इसका जो राइट आंसर है वो है पांचवीं पंचवर्षीय योजना। पांचवीं पंचवर्षीय योजना में जो है गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था और इस यह योजना जब लागू हुई थी तो उस समय जो है भारत की प्रधानमंत्री आयरन लेडी श्रीमती इंदिरा गांधी जी थी और श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने गरीबी हटाओ का नारा दिया था। गरीबी उन्मूलन इसका लक्ष्य भी था। कभी कभार आपसे क्वेश्चन पूछा जाता, पूछा जा सकता है कि गरीबी हटा मतलब कि पंचवर्षीय योजना जो ऐसी पंचवर्षीय योजना जो चार वर्ष तक केवल चली थी, तो ये जो पांचवी पंचवर्षीय योजना थी ये केवल चार वर्ष तक चली थी, ठीक है। चलिएगा, क्योंकि उन्नीस सौ पचहत्तर से अस्सी तक, उन्नीस सौ पचहत्तर से अस्सी तक चलना था, लेकिन बीच में जो है इंदिरा गांधी जी की सरकार गिर जाती है और मोरारजी देसाई की सरकार बनती है, तो मोरारजी देसाई जो है इसे बंद कर देते हैं। चलिएगा, अगला क्वेश्चन है, भारत में हरित क्रांति से सबसे ज़्यादा लाभान्वित राज्य कौन सा था? ऑप्शन नंबर ए है उत्तर प्रदेश, बी है राजस्थान, सी है पंजाब, डी है हरियाणा। जो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स वो है पंजाब। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत की बात की जाए तो उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ में जो है भारत में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी। कभी कभार आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है भारत में हरित क्रांति के जनक कौन थे, तो थे एम एस स्वामीनाथन। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि विश्व में हरित क्रांति के जनक कौन थे, तो नॉर्मन बोरलाग जी थे। कौन थे? नॉर्मन बोरलाग, ठीक है। नॉर्मन बोरलाग जो है विश्व के हरित क्रांति के जनक थे, भारत के एम एस स्वामीनाथन थे। लिख लीजिएगा आप इसे। उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी और सबसे ज़्यादा जो लाभान्वित जिला था वो था पंजाब। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत में हरित क्रांति में सबसे ज़्यादा उत्पादन किसका हुआ था जब हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी, तो गेहूं का सबसे ज़्यादा उत्पादन हुआ था। गेहूं के उत्पादन में सबसे ज़्यादा इफेक्ट पड़ा था हरित क्रांति का, और पंजाब राज्य सबसे ज़्यादा लाभान्वित राज्य था। अगला क्वेश्चन है, उदारीकरण के अग्रदूत के अग्रदूत किसे कहा जाता है? उदारीकरण का अग्रदूत। ऑप्शन नंबर ए है जवाहरलाल नेहरू, बी है इंद्र कुमार गुजराल, सी है पीवी नरसिम्हा राव, डी है डॉक्टर मनमोहन सिंह। जो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स वो है डॉक्टर मनमोहन सिंह। डॉक्टर मनमोहन सिंह को जो है उदारीकरण के अग्रदूत के नाम से जाना जाता है। अब एक कहानी मैं आपको बताता हूँ, थोड़ा सा टाइम एक मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा। देखिएगा, उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ नब्बे के बाद का दौर शुरू होता है जब भारत में कोई पूर्ण बहुमत की सरकार नहीं बनती है और सरकारें आती हैं और जाती रहती हैं, आती हैं और जाती रहती हैं। इस तरीके से चुनाव में ज़्यादा पैसा लगता है, चुनाव में लोग व्यस्त रहते हैं, देश के विकास पर कोई ध्यान नहीं देता है। उन्नीस सौ इक्यानवे में देश की ऐसी अर्थव्यवस्था हो गई थी कि उस समय जो है मात्र सात दिन के लिए भारत के पास विदेशी पैसा बचा हुआ था। मात्र सात दिन का खर्चा था जिससे वो पेट्रोलियम आयात कर सकते थे। भारत में जो भी पेट्रोलियम आता है वो बाहर से ही आता है, तो सात दिन का ही केवल भारत के पास पैसा बचा हुआ था। तो उस समय जो है उन्नीस सौ इक्यानवे में एक स्थिरता आती है जब नरसिंह पीवी नरसिम्हा राव की सरकार बनती है। किसकी सरकार बनती है? पीवी नरसिम्हा राव की सरकार 21 जून उन्नीस सौ इक्यानवे को बनती है और उसी सरकार में जो है डॉक्टर मनमोहन सिंह को वित्त मंत्री के रूप में चुना जाता है। ठीक है, वित्त मंत्री के रूप में डॉक्टर मनमोहन सिंह को चुना जाता है और वित्त मंत्री के रूप में इन्होंने जो है भारत की जो अच्छी अच्छा काम किया था भारत देश के लिए, वह आज तक लोग भूल नहीं पाए हैं। जो सात दिन के लिए ही केवल पेट्रोलियम का बचा था, इन्होंने उस सात दिन को और आगे बढ़ाया, अर्थात भारत की अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ बनाया। इन्होंने उसी समय जो है एलपीजी शुरू किया था। एलपीजी का मतलब क्या होता है? एलपीजी कार्यक्रम, एलपीजी का मतलब होता है एल से हो गया यल से क्या हो गया? लाइब लाइब्रेजाइ लिबरलाइजेशन, ठीक है, यल से लिबरलाइजेशन हुआ जिसे उदारीकरण कहा जाता है। पी से जो है प्राइवेटाइजेशन हो गया जिसे निजीकरण कहा जाता है, और जी से जो है ग्लोबलाइजेशन हो गया जिसे वैश्वीकरण कहा जाता है। अब जो निजीकरण वाला मामला है उस समय क्या होता था, हमारा भारत देश अभी हाल ही में जो है गुलामी की जंजीरों से आज़ाद हुआ था, तो लोगों को बहुत डर रहता था कि फिर कोई बाहरी कंपनी आएगी और देश में राज्य कर लेगी इसी तरीके से। तो बहुत ज़्यादा जटिल अवस्था थी, कोई कंपनी हमारे यहाँ काम कर ले, बहुत ज़्यादा कागजी कार्रवाई होता था। सुई का बिजनेस अगर आपको करना है तब भी आपको लाइसेंस लेना पड़ता था। तो उसी डॉक्टर मनमोहन सिंह और पी वी नरसिम्हा राव ने साथ में मिल करके उदारीकरण का काम किया कि हमारे यहाँ पे एक ही टेबल पर आप आइए और आसानी से जो है आपका काम हो जाएगा और आप हमारे यहाँ उद्योग कर सकते हैं, ठीक है। तो उदारीकरण के अग्रदूत के नाम से जाना जाता है डॉक्टर मनमोहन सिंह को, ये जो है प्रसिद्ध अर्थशास्त्री थे। अगला क्वेश्चन है, हैदराबाद किस नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन नंबर ए है राप्ती नदी, क्षिप्रा नदी, मूसी नदी, गोदावरी नदी, ठीक है। राप्ती नदी की अगर बात की जाए तो राप्ती नदी के किनारे जो है गोरखपुर शहर स्थित है। ऑप्शन क्वेश्चन आता है गोरखपुर शहर किसकी नदी के किनारे स्थित है? तो राप्ती नदी के किनारे। क्षिप्रा की बात की जाए तो उज्जैन, जहाँ पर जो है कुंभ मेला भी लगता है, उज्जैन जो है क्षिप्रा नदी के किनारे स्थित है। मूसी नदी के किनारे जो है हैदराबाद स्थित है। और गोदावरी की बात की जाए तो नासिक, जहाँ पर भी जो है वो लगता है, यहाँ भी कुंभ मेला लगता है। कुंभ मेला चार स्थानों पर लगता है, आप जानते होंगे, इलाहाबाद में लगता है गंगा नदी और यमुना नदी के तट पर संगम पर, हरिद्वार में गंगा नदी के तट पर लगता है, नासिक में गोदावरी नदी के तट पर लगता है और उज्जैन में जो है क्षिप्रा नदी के तट पर। इस चार जगह जो है कुंभ मेला का आयोजन होता है। और हैदराबाद की बात की जाए तो मूसी नदी के किनारे हैदराबाद स्थित है। अगला क्वेश्चन है, भारत का कुल कितना भौगोलिक क्षेत्र वन भूमि है? ऑप्शन नंबर ए है इक्कीस दशमलव छः सात, बी है छब्बीस दशमलव चार, सी है तेईस दशमलव पाँच, डी है अट्ठाईस दशमलव सात। इसका जो राइट आंसर फ्रेंड्स वो है इक्कीस दशमलव छः सात। भारत में अगर बात की जाए तो जो मानक बनाया गया है वो तैंतीस परसेंट बनाया गया है, तैंतीस परसेंट भाग पर वन होना चाहिए, लेकिन वर्तमान में इक्कीस दशमलव छः सात परसेंट ही भौगोलिक क्षेत्र में वन है, जो कि एक बिटा विकट स्थिति है हमारे भविष्य के लिए। तो इसलिए आप लोग अगर साल भर में एक पेड़ लगाते हैं तो आप बहुत अच्छा काम करते हैं। हमारे कहने पर एक पेड़ आप लोग ज़रूर लगाइएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। दुनिया की सबसे ऊंची माउंट एवरेस्ट, जो दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट, उसे जो है नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन है यूपी ट्रिपल एस सी का, और सभी एग्जामों में लगभग लगभग पूछा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए है चोमोलंगमा, बी है महालांगुर, सी है सागरमाथा, डी है खूब खूब खूम बुस्ते, ठीक है, खूम बुस्ते। इसका जो राइट आंसर फ्रेंड्स वो है सागरमाथा, ठीक है, सागरमाथा कहा जाता है माउंट एवरेस्ट को नेपाल में। और अगर बात की जाए कि जो माउंट एवरेस्ट की चोटी है वो कहाँ पर है, किस किस राज्य क्षेत्र के अंतर्गत आती है, तो नेपाल में ही आती है, ठीक है, हमारे भारत देश में नहीं आती है वो। चलिए अगला क्वेश्चन है, नरम दल और गरम दल, ध्यान से सुनिएगा इस क्वेश्चन को, नरम दल और गरम दल के बीच फूट कहाँ पर हुआ था? ऑप्शन नंबर ए है 1907 कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में, अठारह सौ पचासी कांग्रेस के बम्बई अधिवेशन में, अठारह सौ छियासी कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में, 1920 कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में। बताइएगा इसका जो राइट आंसर फ्रेंड्स वो क्या है, जवाब जरूर दीजिएगा। इसका जो राइट आंसर है वो है 1907 के सूरत अधिवेशन में। 1907 के सूरत अधिवेशन में जो है कांग्रेस दो दलों में टूट गई थी। एक था नरम दल जो अनुनय विनय करके सरकार में अपना हक चाहती थी, और एक था गरम दल। गरम दल जो है अनुनय विनय नहीं चाहती थी, वह चाहती थी पूर्ण स्वराज्य, गरम दल, ठीक है। तो इनके विचारों में मतभेद हुआ और कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में 1907 में दो दल हो गए। गरम दल की जो खास करके माने जाते हैं लाल बाल पाल, बिपिन चंद्र पाल, लाल लाला लाजपत राय और बाल गंगाधर तिलक, ये तीनों जो है गरम दल के प्रमुख नेता माने जाते थे। अरविंद घोष को भी गरम दल का नेता कहा जाता था, ठीक है। तो यही थे गरम दल के लोग जिनसे क्वेश्चन पूछा जाता है। 1907 में इनका जो है अलगाव हो गया था। अगला क्वेश्चन है हीमोस्टेटिस क्या कहलाता है? हीमोस्टेटिस आपसे पूछा गया है, हीमोस्टेटिस क्या कहलाता है? रुधिर का थक्का जमना, डब्ल्यूबीसी द्वारा प्रतिरक्षा, आरबीसी द्वारा O2 का परिवहन, उपयुक्त में से कोई नहीं। जो इसका राइट आंसर है वो है रुधिर का थक्का जमना। जो रुधिर का थक्का जमना होता है उसे हीमोस्टेटिस कहा जाता है। Option number A is the right answer है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी? कई बार एक क्वेश्चन पूछा गया है, भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन नंबर ए है बाल गंगाधर तिलक, बी है गोपाल कृष्ण गोखले, सी है सुरेंद्र नाथ बनर्जी, डी है दादा भाई नौरोजी। इसका जो राइट आंसर फ्रेंड्स वो है गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले को जो है भारत सेवक समाज की स्थापना का श्रेय जाता है, ठीक है। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले, और गोपाल कृष्ण गोखले जो है इन्होंने ही servants of India society, Bharat Sevak Samaj को इंग्लिश में कहा जाता है सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी, इसकी स्थापना जो है पुणे महाराष्ट्र में की थी। और कब किया था? तो 1905 ईस्वी में किया था। कब किया था? 1905 ईस्वी में जो है भारत सेवक समाज की स्थापना की गई थी, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन और इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है, पूर्ण स्वराज्य की शपथ कांग्रेस के किस अधिवेशन में ली गई थी? ऑप्शन नंबर ए है कलकत्ता के अधिवेशन में, बी है लाहौर के अधिवेशन में, सी है इलाहाबाद के अधिवेशन में, डी है मद्रास के अधिवेशन में। इसका जो राइट आंसर फ्रेंड्स वो है लाहौर के अधिवेशन में। अब एक कहानी मैं आपको बताता हूँ। कांग्रेस का एक चौवालीसवां अधिवेशन था। कौन सा अधिवेशन था? ध्यान रखिएगा, कांग्रेस का चौवालीसवां अधिवेशन था जो लाहौर में हो रहा था, और यह जो है 29 से 31 दिसंबर के बीच हुआ था। मतलब 29 तारीख को शुरू हुआ था यह अधिवेशन और 31 तारीख तक चला था।
उनतीस से इकतीस दिसंबर के बीच ये अधिवेशन हुआ था। और कब हुआ था ये भी ध्यान रखिएगा, उन्नीस सौ उनतीस में। कब हुआ था? उन्नीस सौ उनतीस में। कांग्रेस का चौवालीसवां अधिवेशन था उन्नीस सौ उनतीस में, जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में लाहौर में हो रहा था। ठीक है, इस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज्य का शपथ लिया गया था और 31 दिसंबर की मध्यरात्रि को जवाहरलाल नेहरू ने रावी नदी के तट पर तिरंगा झंडा फहराया था और ऐसा वहाँ पे जो है संकल्प लिया गया कि हम हर वर्ष 26 जनवरी को स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाएंगे। और इसी वजह से 26 जनवरी 1930 को जो है स्वाधीनता दिवस, मतलब अगले वर्ष 26 जनवरी को स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाया गया 26 जनवरी को। इसी वजह से 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। हम हमने तो संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही बनाकर तैयार कर लिया था। हमने 26 जनवरी 1950 को संविधान को इसी वजह से लागू किया कि हम 26 जनवरी की महत्ता का समाप्त न हो, क्योंकि हमने 26 जनवरी को स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया था, उसकी महत्ता समाप्त न हो, इस वजह से हमने 26 जनवरी को अपना संविधान लागू किया था। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ जितने भी क्वेश्चन थे आपने मज़ा लिया होगा और आसानी से इन प्रश्नों का जवाब भी आपने दिया होगा। फेमस क्वेश्चन थे, अच्छे क्वेश्चन थे। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा वीडियो को, और वीडियो को शेयर करना हो तो आप शेयर भी कर सकते हैं, क्योंकि मैंने आपके लिए मेहनत किया है। ये चीज़ें जो है मैंने खुद से टाइप किया है और आपको दिया है। ठीक है, वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।